आदाब, मैं आपका दोस्त और होस्ट खुर्रम मलिक। पहले भी आप लोग मुझे कई वीडियोस में देख चुके हैं, तो उसी सिलसिले में आज हम आए हुए हैं faridpur, एक गांव है जो Bihar के Siwan ज़िला से कुछ पंद्रह किलोमीटर दूर ये गांव है। और इस गांव की जो ख़ासियत है वो ये है कि ये Maulana Mazharul Haque, जो एक बहुत ही महान स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं, उनका ये गांव है। और आज उसी जगह का दौरा करने के लिए हम लोग आए हैं, क्योंकि इससे पहले शायद उनके घर का और उनकी कब्र का कोई वीडियो नहीं आया था। तो हमने सोचा कि चलो आज उनके घर का और कब्र का भी एक वीडियो बनाया जाए और तफसील से उनके बारे में बात की जाए। Maulana Mazharul Haque कौन थे, इसके बारे में काफ़ी सारी बातें हो चुकी हैं। यहाँ पर बहुत ज़्यादा बातें मैं करना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी कई सारे इस पर आर्टिकल्स आ चुके हैं, कई सारे वीडियोस बन चुके हैं, कई प्रोग्राम्स वगैरह होते रहते हैं और हो चुके हैं। यहाँ आने का मेन मकसद था कि उनका जो आबाई वतन एक तरह से है, जहाँ उन्होंने अपना घर बनाया था, वो है, और जहाँ उनकी कब्र है। तो फ़िलहाल हम हैं faridpur में, और faridpur में मेरे पीछे आप जो ये देख रहे हैं कब्र, ये Maulana Mazharul Haque साहब की कब्र है, जहाँ आज वो आराम फरमा रहे हैं। Maulana Mazharul Haque की पैदाइश बाईस दिसंबर अट्ठारह सौ छियासठ में बरहपुर मनेर के पास, पटना से आगे मनेर के पास एक बरहपुर गांव है, वहां उनकी पैदाइश हुई थी। और उसके बाद जैसा कि आप लोग जानते हैं कि वो बैरिस्टर भी थे और उन्होंने बैरिस्ट्री की पढ़ाई के लिए लंदन का रुख किया और उसके बाद आकर वो यहाँ पे काफ़ी सारा उन्होंने काम भी किया था। बेसिकली बताना मकसद ये है कि Maulana Mazharul Haque क्या थे और उनका ऑरा क्या था, उनकी लेगेसी क्या थी। दो मिनट में मैं अपनी बात को ख़त्म करूंगा कि जब उन्होंने लंदन से बैरिस्ट्री की पढ़ाई हासिल की तो उसके बाद उन्होंने सबसे पहले कलकत्ता में प्रैक्टिस शुरू की, फिर छपरा में भी उन्होंने प्रैक्टिस की। उसके बाद वो गांधी जी के चंपारण, जो चंपारण सत्याग्रह था, जिससे गांधी जी को बहुत ज़्यादा नाम मिला और गांधी जी Mahatma Gandhi बने, उस चंपारण सत्याग्रह में Maulana Mazharul Haque भी उनके साथ रहे थे। इसके साथ ही अगर एक ख़ास बात की जाए तो Bihar को बंगाल से अलग करने में Maulana Mazharul Haque का एक ख़ास काम, एक ख़ास योगदान रहा है। sir Ali imam और सर sachchidananda sinha के साथ इन्होंने इसमें काफ़ी काम किया, काफ़ी मेहनत किया, जिसके नतीजे में आज हम बंगाल से Bihar को अलग देख रहे हैं और Bihar अपना एक अलग स्टेट है। और पहले क्या होता था कि Bihar और बंगाल एक था तो बिहारियों को काफ़ी ताने बंगालियों की तरफ से सुनने पड़ते थे। इन सब बातों को के मद्देनज़र जो है Maulana Mazharul Haque ने सच्चिदानंद sir sachchidananda sinha और sir Ali imam के साथ काफ़ी बातें की और विचार विमर्श किया और उनका इरादा हुआ कि Bihar को एक अलग राज्य का दर्जा दिया जाए। इसके साथ ही आप लोगों को पता है कि Maulana Mazharul Haque congress के प्रेसिडेंट भी रहे, काफ़ी वक्त तक प्रेसिडेंट रहे और इसके साथ ही Maulana Mazharul Haque का आपसी भाईचारे का भी एक बहुत ही अहम योगदान रहा है। अगर और बात की जाए तो सदाकत आश्रम आप जो देख रहे हैं पटना में, उस सदाकत आश्रम के बनने में Maulana Mazharul Haque का बहुत ही अहम योगदान रहा है।
सदाकत आश्रम।
उस योगदान की वजह ये रही कि चूँकि वो तो एक खैरू मियाँ साहब थे, उनकी सारी ज़मीनें हैं जिस पर सदाकत आश्रम बना हुआ है, लेकिन उसमें कुछ ज़मीनें Maulana Mazharul Haque ने भी अतिया कर दी थी सदाकत आश्रम को बनाने के लिए। इसके साथ ही अगर बात की जाए तो Mahatma Gandhi से कई मर्तबा उनकी मुलाकात हुई। Mahatma Gandhi ने Maulana Mazharul Haque के बारे में क्या कहा है, मैं वो आपको एक लेख के ज़रिए बताना चाहूँगा, जिस लेख को मशहूर जर्नलिस्ट अफरोज़ आलम साहिल ने एक पोर्टल हेरिटेज टाइम्स में लिखा है कि कौन थे Maulana Mazharul Haque. तो Mazharul Haque के बारे में गांधी ने लिखा था कि Maulana Mazharul Haque एक निष्ठावान देशभक्त, अच्छे मुसलमान और दार्शनिक थे। बड़ी ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन जब असहयोग आंदोलन का वक्त आया तो उन्होंने अपनी सारी ऐशो आराम को पसे पुश्त डाल दिया। सारी जो उनकी ज़िंदगी थी, लेविश लाइफ थी, उसको उन्होंने किनारा कर दिया और एक फ़कीर वाली ज़िंदगी को उन्होंने फ़कीर वाली ज़िंदगी अपना ली और गांधी जी के साथ वो हो लिए और गांधी जी के साथ आ, मुल्क के अलग अलग हिस्सों में वो जाते थे। Mazharul Haque एक बहुत ही ज़मींदार घराने से बिलोंग करते थे, लेकिन जब देश को और मुल्क को की खिदमत की बात आई तो उन्होंने अपनी शाहाना ज़िंदगी को छोड़ दिया, उसको किनारा, उससे किनारा कशी अख्तियार कर ली और वो मुल्क को बेहतर बनाने के लिए वो आगे आए। इसके साथ ही गांधी जी कहते हैं कि अपनी इच्छा के अनुसार ज़्यादा दिन वह नहीं रुके। उनके आश्रम की कल्पना ने विद्यापीठ के लिए एक स्थान उपलब्ध करा दिया। उनकी यह कोशिश दोनों समुदाय की एकता के सूत्र में बांधने वाला सीमेंट सिद्ध होगी। Mahatma Gandhi ने Mazharul Haque के लिए ये बातें उनके देहांत पर संवेदना के रूप में 9 जनवरी 1930 को लिखी थी। 9 जनवरी 1930 को उन्होंने यंग इंडिया में लिखी थी। वहीं पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने अपनी आत्मकथा में लिखा था कि Maulana Mazharul Haque के चले जाने से हिंदू मुस्लिम एकता और समझौते का एक बड़ा स्तंभ टूट गया। तो ये भारत देश के दो अनमोल रत्न थे, एक तो गांधी जी और दूसरे भारत के पहले राष्ट्रपति जिन्होंने Maulana Mazharul Haque के बारे में ऐसी बातें की हैं। तो इन बातों से हमें ये समझ में आता है कि Maulana Mazharul Haque की लेगेसी बहुत बड़ी थी। उस लेगेसी को बनाने में उन्होंने, उस लेगेसी को बनाने के लिए कितनी मेहनत की होगी उन्होंने, कैसे कैसे दौर देखे होंगे और कैसा कैसा ज़माना देखा होगा उन्होंने, और अपनी बेहतरीन खुशहाल ज़िंदगी को उन्होंने कहीं ना कहीं छोड़ दिया और मुल्क के लिए वो दर दर ठोकरें खाते रहे और जहां उनको मिला पड़ाव डाल दिया, ना खाने का होश ना पहनने का होश। तो इससे कहीं ना कहीं उनकी लेगेसी का एक अंदाज़ा होता है। लेकिन जब हम यहाँ उनके मकान पर आए, मकान का वीडियो हम आपको दिखाएंगे। जब उनके मकान पर हम लोग आए, जो आशियाना उनके मकान का नाम है, हवेली का नाम है, मकान नहीं कहना चाहिए, वो एक हवेली है। और जब हम यहाँ आए तो हमने ये देखा कि ये बहुत ही एक कई एकड़ पर फैली हुई ये ज़मीनें हैं, काफ़ी पेड़ पौधे लगे हुए हैं और ख़ूबसूरत सा वो उनका उनकी हवेली है, खूबसूरत सी, लेकिन उस हवेली में रहने वाला कोई भी नहीं है। अभी आ, हम जब अंदर आए तो वहाँ पे कोई केयर टेकर थे शायद, वहाँ उनसे मुलाकात हुई और उनके एक शायद पोता है जिनकी तबीयत ख़राब थी, वो सोए हुए थे, हमने उनको उठाना मुनासिब नहीं समझा। तो <clears throat> आज आने का मकसद ये था कि आप लोगों को उनका जो उनकी जो हवेली है और उनकी उनका जो उनकी जो कब्र है वो दिखाया जाए। और चूँकि आज तक उनकी कब्र का कोई भी वीडियो नहीं आया था और उनके हवेली का कोई भी वीडियो नहीं आया था, तो हमने ये सोचा कि आज उनकी कब्र का और उनकी हवेली का एक वीडियो बनाया जाए। तो ये जैसा कि हमने शुरू में ही आपको बताया कि Siwan से 15 किलोमीटर दूर पर आगे चल, जब आप Siwan से आगे आएंगे तो हुसैनगंज एक ब्लॉक है शायद, उससे 3-4 किलोमीटर आगे आने पर फरीदपुर एक गांव है। जो भी हमारे नाजरीन हैं, जो दर्शक हैं, वो जो देख रहे हैं और इस तरह की बातों को जानना चाहते हैं, ऐसे स्वतंत्रता सेनानियों के की ज़िंदगी के बारे में दिलचस्पी रखते हैं, उनसे हमारी एक गुजारिश है कि वो आएँ, यहाँ का विज़िट करें, यहाँ देखें और जो भी congress के जो भी आला नेता लोग हैं, जो आला अधिकारी हैं या उसमें जो अभी बड़े स्तर के पॉलिटिशियंस हैं, उनसे भी हमारी एक गुजारिश है कि आप में से कई लोग आते ही होंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं आते होंगे, लेकिन जिस जो ऑरा था, जो लेगेसी थी और जो कद था Maulana Mazharul Haque का, उस कद को सामने रखते हुए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आना चाहिए। अभी जो congress के सदर हैं उनको भी आना चाहिए, राहुल गांधी को भी आना चाहिए। ऐसे कई सारे लोग हैं Bihar स्तर पे जो कौकब कादरी हैं, जिनको एक वक्त में Bihar का सदर भी बनाया गया था, शायद आते भी होंगे, लेकिन फिर भी वो अक्सर आएँ और चूँकि ज़्यादा पटना से दूर है भी नहीं, और आने से क्या होगा कि ये एक लेगेसी को मेंटेन करने का मौका मिलेगा। जब आप आएंगे और आप देखेंगे तो सरकार पर भी एक इसका असर होगा। अभी यहाँ पर हम आए तो हमें लगा कि ठीक ठाक सूरत हाल है, लेकिन जैसा होना चाहिए शायद वैसा नहीं है। तो इसी के साथ हम अपना वीडियो ख़त्म करते हैं। आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। आपके आसपास भी ऐसे कोई स्वतंत्रता सेनानी है जो गुमनाम है, जिनके बारे में कोई नहीं जानता है, उनके बारे में हमें आ, कमेंट सेक्शन में बताएं। हम कोशिश करेंगे कि उन तक पहुंचा जाए और उनके बारे में वीडियोस के ज़रिए लोगों तक उनकी उनकी बातों को पहुंचाया जाए। शुक्रिया।